मटकी में रखा हुआ ताजा माखन और साथ में मिश्री ये है कानहा के प्रीभोग तो फ्रेंड्स आज शाकार सदा बाहर किचिन में जन्मस्ट में के आउसर पर हम यही बनाते हैं तो माखन बनाने के लिए यहाँ पर हमने तीन प्रकार से माखन को बनाया हुआ है और साथ में ही जो माखन मिश्री है ये तुकाना का प्रीभ होग है तो इसे भी हम बनाएंगे ही तो फ्रेंड्स जे जिनेन शाकार सदा बाहर किचिन में आपका स्वागत है आज हम तीन प्रकार से माखन बनाएंगे तो एक इलेक्ट्रिक विसकर से दूसरा हैंडी विसकर से और तीसरा हम बनाएंगे चमत से तो यहां हमने तीन अलग-अलग बाउल में जो मलाई है उसको डिवाइट कर लिया है अब इसमें थोड़ा सा ठंडा पानी डालेंगे एक मलाई के जो बाउल है उसमें और उसको फिर हम चमत से अच्छे से विसक करेंगे तो देखे चमत से करते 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 धीरे धीरे इसमें से माखन आने लग जाएगा बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है सिर्फ पांच मिट में ही ये माखन जो है वो आने लग जाता है निकलने लग जाता है तो दूद और जो माखन है वो अलग-अलग हो जाता है काफी अच्छे से अलग-अलग हो जाता है separate उससे हमें समझ में आ जाता ही कि यह माखन हमारा निकल चुका है इस प्रकार से विस्ख करते हुए जब माखन और चाच अलग-अलग हो जाए तो हमारा जो माखने ही तयार हो चुका है इसको हम अलग कर लेते हैं इसको हम अलग से हटा के एक तरफ रखते हैं और अब हम लेते हैं दूसरा वाला बाउल उसको हम करेंगे जो मथानी होती है या जो हैंडी विसकर होता है उससे हम इसको विसकरेंगे तो ये भी बहुत जल् तो मेरे माखन आ पर करने की। जब करेंके कॉपी पानी नहीं की तो की यूँफे खरी के अंधर चाहे मुनी से对 का भी ऐसी माखनी आप है के द्धानी टुकिल नेग। मेरे माखन टाहर तो दूसरी मेध़र से अरुप नशल्टALK और deciding की आपका है तो इससे हम आखन मनाएंगे तो बहुत ही आसान है क्योंकि आजकल हमारे पास समय तो रहता नहीं है समय नहीं रहता है तो लोगों को फटा-फट जो काम चाहिए तो यह इलेक्रिक विस्कर उसके लिए सबसे बढ़िया है तो इससे हम जब माखन निकालेंगे तो विदिन वन माकहन तयार हुआ है तो फ्रेंड स यहां पर हमने तीनों प्रकार से जो माकहन निकाल लिए हैं और अब इसमें से जहाजंहें उस इसको अलग लग सेपरेट कर लेंगे तो UCBOL में हम सारा माखनहsels कटा कर लेते हैं और बौल में हम दूब जो उसका छांच बची हुई है। उसको निकल के रख नेंगे। तो यह देखिए हमारा जो मांखन आ चुका है पर नभी जो हमने मांखन निकाल के रखा हुआ है। इसमें अभी भी थोड़े से छांच का अंश बचा हुआ है। तो फूरी तरीके से चांच से फ्री करनेे के लिए थोड़र से इसमें चार से पांच हम आाएस क्यूबस डालेंगे तो इसके कारंण जो ऐस क्यूबस डालने से माखन में जो एक्स्ट्रा चांच रहता है वह पूरी तरीके से निकल जाता है और ये देखिए हैं जो हमारा चांच है और जो माखन है पूरी तरीके से अलग हो चुके हैं और जो अब माखन है इसको हम हाथों में लेकर थाल के हाथों से थोड़ा सा दवाएंगे और इस प्रकार से इसका गोला बना लेंगे तो हमारा माखन तयार है अब इसको हम कर देते हैं हांडी में shift तो हमारा जो भगवान के लिए भोग है वो तयार हो चुका है माखन और इसको हमें बनाना है माखन मिश्री भोग तो क्योंकि भगवान को माखन के साथ में मिश्री बहुत पसंद है किसे हम मिला लेंगे तो चमस से ही मिला लेते हैं तो पौडर फाम में तो ज़्यादा इसको जरुरत नहीं है मिक्स करने की, दो से तीन बार हम इस प्रकार से मिक्स करेंगे, तो जो हमारा माखन मिश्ट्री अच्छे से मिक्स हो जाएगा अब जब हम भगवान को भूग लगाएंगे तो भूग लगाते समय इस पर हम रखेंगे एक तुलसी बत्र, तो यह हमारा भगवान का जो भूग है तयार हो गया क्रिश्टन जन्माश्टनी के अउसर पर तो फ्रेंट्स इसको आप लोग भी एक बार जरूर ट्राइ करें और कैसे आपने इसका भूग बनाया है इसका फीडवेक भी मुझे जरूर दें मेरे चेनल शाकाहर सदा बाहर को लाइक, शेर, सब्सक्राइब और कमेंट भी जरूर करें तो चलिए फ्रेंट्स फिर मिलते हैं किसी अने रेसिपी के साथ मेरे अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई जै जिनेंद्र